बढ़ती गर्मी और पारे के साथ राश्वे राजधानी दिल्ली में जल संकट का मामला भी बढ़ता जा रहा है जिसके बाद भारती जनता पार्टी और आम आदनी पार्टी में आरोप परत्यारोप की राजनेती भी शुरू हो गई है भाजपा ने इस मुद्दे पर आम आदनी पार्टी को घेटे गी विरोध परत्रशन किया बीजे पिनेता रमेश भी धूरी ने च्छतरपूर में पार्टी के कारकरताओं के साथ पानी के संकट के विरोध में मटके फोड़ कर विरोध परत्रशन किया इस विरोध परदसन के दरान कुछ गुसाये लोगों ने च्छतर फूर में इस तिक दिली जल बोट के दफ्तर मत का फेंक कट तोर फोर्ट और अपना विरोध दर्ज कराई एक हमारी एक ही मांगे किवल हमें ये बताएं कि दिली में 2014 में तेरे में जब आप पहली बार 50 दिन की सरकार में तब भी 950 अमजीडी पानी था आज भी 950 से 1000 अमजीडी पानी है दस साल में पांच लाख लोग प्रतिवस दिली में बढ़ जाती है जन संक्या रोजगार के ल मोजल के थे वजीराबाद में 100 अमजीडी का था ओखले में 100 अमजीडी का था उनी को दस साल में पूरा कर देते हैं साड़े 1200 अमजीडी दिली के लोगों को पानी चाहिए वो है नहीं तो इसलिए ये जो भरष्टाचार में सनलित सरकार है भरष्टाचार से अपना आपको 70,000 करोड में उनमें लगे में बचाने में जलबोड में पिछले 10 साल में अडिटी नी हुआ है 70,000 करोड के घाटे पर जलबोड है इसके लिए भी आतीसी बता देना के सीए जी बार-बार चिठी लिख चुकी है कि आप आडिट कराएं क्यों नहीं आडिट कराते हैं इसलि जहां ट्वेल लगेगी वहां की गल्यों के लोगों से 10-10-20,000 रुपे 10-15,000 रुपे कठा करते हैं, तब ट्वेल लगती है, जो लोग 10,000 रुपे देते हैं, ट्वेल उनके काबू में आ जाती है, तो यह भरष्टाचार युक्त सरकार है, इससे मुक्ति के लिए हम आजे मा अपने गरमी आएगी दिली में पानी की समश्चा बढ़ेगी,। कूल रो में पानी जादा व्एच्ट होगा, वेक्ती गरमी में दोवर नाने की कोशिच करता है, वेक्ती दसकुना जादा पानी पिता है गरमी के अंदर, क्या किया दो महीने में, केवल नॉटन की करते रह के भी जरालों को बाहर लाना, कभी के जरालों को लेकर घुमना, यह 78,000 करोड रुपया का फंड है दिल्ली का, यह दिल्ली वासियों का पैसा है, आपके इनके किसी बपोती का पैसा तो है नहीं वो, तो उस पैसे को अगर जल्बोड का आडिट कराया होता, कितना पैसा, 50% ल जल्गे उनको बदलने के लिए को प्रियास नहीं किये 10 साल में, इसके काण यहा कर मच रहा है, आज पब्लिक ने फूरा सीसा तोड़ दिया है, स्वाभाविक है, जब पब्लिक गुसे में होगी, तो पब्लिक तो कुछ भी कर सकती है, लेकिन मैं भारते जनता पार्टी के mek की तारे कर साओं को इस बात के लिए धन्यबाद दूगा कि उन्रहने आके लोगों को कंट्रॉल किया, क्योकि यह सरकारी समठ्थी भी हमारी समठ्थी है, जनता की समठ्थी, इसको नुक्सान करने कोई लाब नहीं है, और ना इसको नुक्सान करने से कुछ भाश। हासिल और दिल्ली सरकार में जल मंत्री आतीशी ने प्रेस कॉंफेंस कर भार्तिय जंता पार्टी पर आरोप लगाते हुए काथ भाज बाहिंसा की शाजिस कर रही है। भाज पर ये एक बूंद अगये है का हाज मुनक कनाल पर जाएंगे एक हुआजर फचास की जगाaufen सोत यूसिक पानी आ recruiting लान तक पानीक पहुंचेगों ही नहीं है। तो दिल्ली वालों को सप्लाइ का पानी कैसे बिलेगा तो यह शडियंत्र का पहला कदम शडियंत्र का दूसरा कदम कि जितना भी पानी दिल्ली के वाटर ट्रीटमेंट प्लांट प्रोड्यूस कर रही है और जो water treatment plant से reservoir में जा रहा है और लोगों के घरों में जा रहा है जो main pipelines हैं क्योंकि कल पानी की pipeline को साउध दिल्ली की main pipeline को चान बूच कर तोड़ा गया तो शडियंत्र का पहला कदम हर्याना सरकार से पानी रुखवाना शडियंत्र का दूसरा कदम पानी की pipelines को तोड़ना और दिल्ली के लोगों की पानी की supply को disrupt करना और आज शडियंत्र का तीसरा कदम सामने आ गया है तीसरा step सामने आ गया है जिसमें भारतिय जनता पाटी अपने गुंदों से दिल्ली जलबोड के ओफिस में तोड़ खोड़ करवाती हैं पत्थर फिकवाती हैं मटके फिकवाती हैं और पूरी तरह से गुंदा गर्दी करती हैं आपको बता दे दिल्ली के कई लाकों में पिछले कई हफ्तों से बढ़ते तापमान के कारण पाने की भारी कमी हो गई जिससे रोज मर्रा के जिन्द परवावित हो रही है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस्ट्विट्व